और इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जैपुर से जहां कांग्रेस में बड़ी टूट होने जा रही है कांग्रेस के दिगज नेता अब भाजपा का दामन थाम रहे हैं बड़े दिनों से ये चर्चा चल रही थी कि पूर केंडरी मंतरी और यलो सरकार में केबिनेट मंतरी लालचन कटारिया भाजपा में शामिल हो सकते हैं और अब ये सुत्रों के अवाले से खबर आ रही है कि लालचन कटारिया भाजपा में शामिल होने जा रहे हैं उनके साथ कई जो सुधान है और कई जो कांग्रेस के कारे करता है वो भी भाजपा में शामिल होंगे कल सुब कर दिया था और उसके बाद से ये अटकले लगाए जा रही थी कि लालचंद कटारिया आशिर चुनाव क्यों नहीं लड़ रहे हैं क्यों वो पार्टी से दूरी बना रहे हैं और इसका नतीजा क्योंकि पिछले दिनों ही खबर ये आई थी कि दिल्ली में मुलाकात हुई है भाजपा के बड़े नेताओं से लालचंद कटारिया की और शामिल हो सकते हैं लेकिन वो अटकले सा भी ठीटी उससे बाद आब ये खबर सामने आ रहा ही कि लालचंद कटारिया आखिरकार भाजपा में शामिल हो रहे हैं और समय भी बता दिया गया है सुत्रों के हवाले स कि कल सुबह 11 बजे भजालाज शुचर्मा मुख्यमंत्री की मौजूदगी में सीपी जोशी प्रदेशा द्यक्ष भाजपा के मौजूद रहेंगे और उनकी मौजूदगी में ये सरदस्ता ग्रेंड कराई जाएगे आपको पता दें कि इससे पहले महेंदर जीत सिंग मालव पतारिया कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हुए थे उन्हें भाजपा ने अपना उम्मीदवार मनाया बास्वाड़ा से और ये अटकले लगाए जारे कि लालचन कटारिया भाजपा में शामिल होते हैं तो जैपूर ग्रामीन से उन्हें लोगसबा का बना सकती है बड़ी खबर इस वक्त की राजस्तान में सियासी गलियारों में बड़ी खबर है और चर्चा तेज है कि कल सुबह 11 बजे ये शपर ये जो पद जो पार्टी में शामिल होंगे पार्टी बदलेंगे लालचन का तयारिया लोगसबा चुनाओं से पहले राजस्तान में बड़े इस तरपर दल बदल होने की खबर की चर्चाओं का बजार गरब है आली में मद्यप्रदेश में 15 कांगरेश के नेता बीजेपी में शामिल हुए अब खबर ये है कि राजस्तान में बड़ी संख्या में मद्यप्रते बजाब का दामन ये थामेंगे कांगरेश के नेता चर्चाओं और अठकलों का लेकर कई तरह की अधिकारी का अभी तक पुष्टी हाला कि अभी तक नहीं हुए हवालों से खबर है कि भाजपा का दामन थामने वाले कांगरेश में नेताओं में पूरवर्ती घेलो सरकार म केबिनेट मंत्री रहे लालचंद कटारिया का नाम चर्चाओं में सबसे उपर है उनके अलावा पूर विधायक रिचपाल मिर्दा, विजयपाल मिर्दा, पूर विधायक आलोग मेनिवाल, खिलाडी लाल बैरवा और सेवा दल के पूर अध्यक्ष रह चुके सुरेश चो बाजपा में शामिल होने वाले कांग्रेस के इन सभी वरिष्ट नेताओं से केंद्री संगठन तक की बाचीत होने के बाद सहमती बन चुकी है, अब बस एक उपचारिक कारिकरम करने के बाद इन्हें पार्टी की सदस्यता ग्रेंड करा दी जाएगी बताय जा रहा है कि कल 10 मार्च को 11 बजे जैपर उस्तित राजस्तान के जो भाजपा कारेले हैं वहाँ पर कांग्रेसी नेताओं को भाजपा में एंट्री कराई जाएगी इस जोराम प्रदेश प्रभारी अरुन सिंग, प्रदेशा अद्यक्स, सीपी जोशी, साहीत, सीम भजनलाल शर्मा और तमाम भाजपा के बड़े नेता मौझूद रहेंगे गौरतल अभी के कांग्रेस के कई वर्षों तक वरिष्ट नेता रहें महिंदर जी सिंग मालवे ने हाली में भाजपा जोईन करने के बाद बड़ा जटका दिया था उन्हें राजपा का जो लोगसबा का केंडिड भी भाजपा ने बनाया है अब कई वरिष्ट नेताओं के भाजपा में शामलोंने की खबर यदि सच साबित होती है तो लोगसबा चुनाओं से एन पहले कांग्रेस के लिए बड़ा जटका होगा क्योंकि लालचंद काटारिया एक बड़े नेता है और मजबूत कैंडिड है जैपुर ग्रामिन में उनकी पकड है और भारती जनता पार्टी को क्योंकि राज्यवर्दन सिंह राठोड वहां से चुनाओं लड़ते आये हैं और अब वो विधान सभा चुनाओं लड़ चुनाओन लड़े लड़टी पार्टी की और से पहले वी चरुटन से दिल्ली जब द ़ौरे हुए थे लालचंद काटारिया थे बताए चानि नाम और शामिल था अध्यार्या और लालचंद काटारिया भाजपा में शामिल हो सकते हैं लेकिन वो उसवक्ट वोके केवल प अब जब माल भी यह गए तब कंग्रेस के नेताओं के बयान आए डोटा सरार ने जो प्रदेश अध्यक्षा कांग्रेस उन्होन भी का जो जाने वाले वो जाएंगे कांग्रेस का ये ही रवैया अब देखना हिए है कि जो राजस्तान कांग्रेस इसमें क्या क्रव एटाती ह या सहीत जो बड़े नेताओं के नाम है अगर वो भाजपा का दामन थामते हैं तो निश्ची तोर पर ये कांग्रेस के लिए प्रदेश कांग्रेस के लिए बड़ा जटका होगा क्योंकि यहां दो बड़े नेता पूर मुख्यमंत्री अशुर गयलोथ और सचिन पाइलेट लगातार लोगसभा चुनाओं के तैयारियों में जुटे में हैं लगातार बैठोपर का दोर चल रहा है और इसी बीच अगर बड़े नेता कांग्रेस का दामन छोड़ कर वीज़ेपी में शामिल होते हैं तो ये निश्ची तोर पर राज़तान कांग्रेस के लिए बहुत ये गंबीर मसला होगा और अब इससे कैसे ने पड़ती है प्रदेश कांग्रेस और बड़े नेता क्या समझाय जाएगा क्या मनाय जाएगा क्या वो मुद्धे हैं जिनको लेकर कटार या भाजपा में शामिल हो रहे हैं ये वक्त ही बताएगा